हम एक उदाहरण लेते हैं जो आपके टेक्स्ट बुक का एग्जाम्पल नंबर थर्टी वन है। देखिए क्वेश्चन, इस क्वेश्चन के माध्यम से हम द्विआधारी संक्रिया को समझने का प्रयास करेंगे। ये क्वेश्चन कहता है, सिद्ध कीजिए कि संक्रिया star such that r cross r tends to r क्रमित युग्म A B tends to a plus four b square द्वारा प्रदत्त एक द्विआधारी संक्रिया है। चलिए इसे सिद्ध करते हैं। प्रश्नानुसार क्या दिया है? संक्रिया star such that r cross r tends to r, जहां क्रमित युग्म A B tends to a plus four into b square, अर्थात संक्रिया स्टार प्रत्येक युग्म ए बी को सप्रांत आर के एक अद्वितीय अवयव a plus four b square तक ले जाता है। प्रांत आर क्रॉस आर के अवयव क्रमित युग्म ए बी में a comma b belongs to R है। अब देखिए, चूंकि बी बिलोंग्स टू आर अर्थात बी वास्तविक संख्या है, there implies b square also belongs to R, there implies four into b square also belongs to R. इसलिए a comma b belongs to R, there implies a plus four into b square also belongs to R. और इसलिए युग्म a comma b belongs to R plus R implies a plus 4b square belongs to R, there implies a star b belongs to R. अतः हम कह सकते हैं कि संक्रिया स्टार वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर में एक द्विआधारी संक्रिया है। एक और उदाहरण लेते हैं, टेक्स्ट बुक का उदाहरण नंबर 33। ये क्वेश्चन कहता है, सिद्ध कीजिए कि a comma b tends to अधिकतम कर्ली ब्रैकेट के अंदर a comma b द्वारा परिभाषित big V such that r cross r tends to r। बच्चों यहाँ पर बिग V, V जो है संक्रिया है, ये ध्यान रखना है, तथा युग्म ए बी टेंस टू निम्नतम ब्रैकेट के अंदर ए कॉमा बी द्वारा परिभाषित बिग we go, ये उल्टा वी जैसा है, big we go such that R cross R tends to R द्विआधारी संक्रियाएं हैं। तो बच्चों, हमें जो द्विआधारी होने के लिए जो शर्तें हैं उसको दिमाग में रखना है। यहाँ पर इस प्रश्न में दिया है, दो प्रश्न दिया है, दो बातें दी गई हैं। हम पहले बात को लेकर के पहले देखते हैं। क्रमित युग्म ए बी टेंस टू अधिकतम ए बी द्वारा परिभाषित संक्रिया V such that R cross R tends to R, अर्थात संक्रिया V A to B tends to A operated to B tends to अधिकतम ए बी। स्पष्ट है कि A comma B belongs to R के लिए प्रत्येक युग्म ए कॉमा बी को समुच्चय आर के एक अद्वितीय अवयव पर ले जाता है। अर्थात कैसे ले जाता है? ए व बी में कोई एक अधिकतम है। क्या पहचानना है इसमें? ए व बी में कोई एक अधिकतम है जो आर के अवयव ही होगा। अतः संक्रिया वी एक द्विआधारी संक्रिया है। एक आंकिक उदाहरण ले लेते हैं, आप स्क्रीन पे देखिए, यहाँ पर दो विधा, दो उदाहरण रखा गया। उदाहरण एक देखिए आप, संक्रिया वी ब्रैकेट के अंदर लिखा गया फोर कॉमा सेवन। अब देखिए संक्रिया V four comma seven is equal to seven होगा। क्यों होगा? परिभाषा देखिए, ऊपर जो लिखा हुआ है कैसे परिभाषित है, A comma B tends to अधिकतम ए कॉमा बी, यानी ए और बी में जो अधिकतम है वो मान देता है। तो फोर और सेवन में अधिकतम कौन है? सेवन। तो संक्रिया V four seven is equal to seven, जहां four comma seven belongs to R है। ठीक इसी प्रकार से हम दूसरा उदाहरण को देखें, संक्रिया V Four comma minus seven is equal to four. क्यों? क्योंकि फोर और माइनस सेवन में अधिकतम कौन है? फोर। इसी प्रकार से हम इसका जो दूसरा भाग है उसको हम सिद्ध कर सकते हैं। दूसरा भाग में क्रमित युग्म A comma B tends to निम्नतम ए बी द्वारा परिभाषित संक्रिया we go such that R cross R tends to R द्विआधारी संक्रिया है। इसको भी हम दो आंकिक उदाहरण लेकर के समझ सकते हैं। संक्रिया we go four comma seven is equal to four व सेवन में से निम्नतम कौन सा है? तो फोर व सेवन में से निम्नतम चार है, इसलिए हम कह सकते हैं संक्रिया we go four comma seven is equal to four. दूसरा एग्जाम्पल ले सकते हैं बिग we go, संक्रिया के रूप में यहाँ पर जो उल्टा वी जैसा दिख रहा है, big we go four comma minus seven. अब इसमें से देखिए दोनों में निम्नतम कौन है? फोर व माइनस सेवन में से निम्नतम माइनस सात है, इसलिए is equal to minus सात। बच्चों हम एक्सरसाइज के भी कुछ सवाल लेकर के समझते हैं। एक्सरसाइज 1.4 पहला का थर्ड क्वेश्चन है आपके टेक्स्ट बुक का। ये सीजीबीएसई के जो टेक्स्ट बुक है उसका एक्सरसाइज 1.4 का फर्स्ट का थर्ड क्वेश्चन आप देखें। आर में संक्रिया star A star B is equal to A into B square द्वारा परिभाषित है। क्या स्टार एक द्विआधारी संक्रिया है? यदि नहीं तो उसका औचित्य बताइए। इसको हल करते हैं। बच्चों आप स्क्रीन पे देखें, पहले तो हम नोट कर लेते हैं क्या दिया है। संक्रिया star such that R cross R tends to R और A star B is equal to A into B square द्वारा परिभाषित है। माना कि A comma B belongs to R, अब चूंकि B belongs to R, there implies B square also belongs to R. R मतलब वास्तविक संख्याओं का समुच्चय, अर्थात समझना है यहाँ पर बी वास्तविक संख्या है तो उसका वर्ग भी वास्तविक संख्या ही होगा। There implies A into B square also belongs to R, therefore A star B is equal to A into B square belongs to R, there implies A star B belongs to R. अतः हम कह सकते हैं संक्रिया स्टार आर में एक द्विआधारी संक्रिया है।
इसी एक्सरसाइज का हम क्वेश्चन नंबर सात को समझते हैं। प्रश्न कहता है, क्या समुच्चय one comma two comma three comma four comma five में A star B is equal to A तथा बी का एलसीएम द्वारा परिभाषित संक्रिया स्टार एक द्विआधारी संक्रिया है? अपने उत्तर का औचित्य भी बताइए। तो बच्चों, हमको एक समुच्चय दिया है और उनके दो अवयवों के बीच जो संक्रिया, द्विआधारी संक्रिया है वो कैसे परिभाषित है वो दे दिया है। मान लेते हैं A is equal to one comma two comma three comma four comma five. तब संक्रिया star such that A cross A tends to A और A star B is equal to A तथा बी का एलसीएम। यहाँ पर चूंकि A star B is equal to A तथा बी का एलसीएम, इसलिए वन स्टार वन का मतलब क्या होगा? वन तथा वन के एलसीएम जो एक है। ठीक इसी प्रकार से one star two is equal to एक तथा दो का एलसीएम जो दो है, और one star three is equal to एक तथा तीन का एलसीएम जो कि तीन है। ठीक इसी प्रकार से one star four is equal to four, one star five is equal to five, two star one is equal to two, two star two is equal to four. ये ध्यान रखना है। Two star three is equal to दो तथा तीन का एलसीएम छह होता है। ध्यान दे बच्चों, यहाँ पर two star three is equal to दो तथा तीन का एलसीएम जो कि छह होता है और छह समुच्चय ए के अवयव नहीं है। ठीक इसी प्रकार से two star five is equal to ten जो कि समुच्चय ए के अवयव नहीं है। क्योंकि यहाँ पर एक ऐसी स्थिति है जहां पर संक्रिया स्टार से प्राप्त आउटपुट समुच्चय ए को बिलोंग नहीं करता है, इसलिए समुच्चय ए में संक्रिया स्टार द्विआधारी नहीं है। तो बच्चों, इस उदाहरण से क्या सीखने मिला?
कि एक द्विआधारी संक्रिया के लिए एक समुच्चय में एक भी ऐसी स्थिति जहाँ पर जो आउटपुट मिलता है वह दिए गए समुच्चय को बिलोंग नहीं करता, तो निश्चित है उस समुच्चय में द्विआधारी संक्रिया नहीं होगी।